हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग centre of mass का लेक्चर नंबर टू स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें कि बहुत सारे शेप्स का आज हम लोग centre of mass निकालने का तरीका सीखेंगे कि कैसे निकालते हैं। लेकिन आज जो टॉपिक शुरू में एक्सप्लेन करने वाला हूं वो कहने के लिए तो जरूर centre of mass में पढ़ रहे हैं, बिल्कुल centre of mass shapes का निकालने के लिए हमको तरीका सीखना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट सीखना पड़ेगा। लेकिन ये हूबहू कॉन्सेप्ट ना क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स के इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर, पहला ही चैप्टर के लेक्चर नंबर टू या थ्री के अंदर बच्चों हूबहू चीज पढ़ने वाले हैं, सेम कट कॉपी पेस्ट। बस यहाँ पर मैं मास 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 बोल रहा हूँ, वहाँ पर जाके चार्ज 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 बोलूँगा। तो एक जगह पढ़ेंगे ना, दो जगह ठीक होगा, इलेवेंथ और ट्वेल्थ फिजिक्स दोनों <laughs> तो बड़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरा ये कि जो स्टेपिंग्स आज सीखोगे वो तो एक तो हूबहू रोटेशन में काम आएगा, ग्रेविटेशन में काम आएगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, मैग्नेटिज्म में, इतने सारे जगह पर यूज है। बड़ी यही इसीलिए हम लोग कहते भी है ना कि इलेवेंथ अगर बहुत अच्छा है तो ट्वेल्थ में बड़ी मदद मिलेगा थोड़ा सा समझने में। देखो क्या है भाई, अच्छा बताइए सर। देखो concept of lambda, sigma and क्या है रो। लैम्डा क्या है उसको बोलते हैं लीनियर मास डेंसिटी। सिग्मा क्या है उसको सुपरफिशियल मास डेंसिटी। ये सुपरफिशियल बड़ी हाई लेवल जैसा लगता है, इसका हिंदी होता है एरियल मास डेंसिटी, जिससे समझ में आएगा। एरियल मतलब एरिया पर कुछ मास डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। सिग्मा मतलब रो, सॉरी ये सिग्मा है, ये रो, रो है वॉल्यूम मास डेंसिटी। अब इसका मतलब सब क्या हो गया कि पूरे लेंथ पर जो है ना टोटल मास डिस्ट्रीब्यूटेड है, let it be M. Total area पर, चाहे एरिया बोलो या लैमिना इसको बोले या शीट बोले, चदरा बोले, जो भी बोलो, ठीक है, तो पूरे एरिया पर जो है ना है ए, उस पर मास डिस्ट्रीब्यूटेड है कितना एम। यहाँ पर टोटल वॉल्यूम है, लेट it be कोई सॉलिड स्फीयर जैसा कुछ है, टोटल वॉल्यूम भी है, उस पर टोटल जो मास डिस्ट्रीब्यूटेड है कितना है एम। ये समझ में आ रहा है, ठीक है। इसको समझने के लिए, आगे प्रोसीड करने के लिए मैं जो है ना बच्चों आप लोग को अपना थ्योरी बताता हूँ। अगर शुरू से लेक्चर्स देख रहे हो तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये क्या है। जब जब बड़ी मुश्किल आता है, चाहे इंटीग्रेशन कॉम्प्लेक्स आज कुछ भी, सिंपल करने के लिए पाँच कलम बीस रुपया थ्योरी। ये क्या है पाँच कलम बीस रुपया थ्योरी कि भाई टोटल कलम पाँच, टोटल दाम उसका कितना है बीस रुपया, तो एक कलम का कितना। और अगर एक कलम का दाम पता चल गया ना तो फिजिक्स को हिला करके आप रख दोगे। क्या है, एक कलम का दाम अगर पता चल गया तो भाई हम चार कलम, पांच कलम, एक करोड़ कलम कितनों खरीद सकते हैं, गुना कर लो खाली, बड़ी आसान हो जाता है फिजिक्स। <laughs> तो देखो ये क्या बोल रहे हैं, टोटल कलम कितना है भाई पांच, तो बोले पांच कलम का दाम होता है बीस रुपया, ठीक है, तो एक कलम का दाम कितना होगा, तो बोलेंगे बीस बटे पाँच। जो भी आंसर आएगा, इधर कलम है तो कलम कलम कलम, रुपया है तो रुपया रुपया रुपया, ठीक है। तो भाई एक कलम का दाम निकल गया बीस बटे पाँच, हालांकि इसको काटोगे तो पाँच चौक यानी कि चार रुपया हो जाएगा, बड़ी बेनिफिट है। उसके बाद क्या है, उसके बाद तो बोलो तीन कलम का दाम कितना होगा, तो बस कुछ नहीं, जो एक कलम का आया हुआ है उसमें से इंटू थ्री गुना कर दो, आंसर आ गया। और जो भी आंसर आएगा ना होगा वो रुपया ही, रुपया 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 ही होगा, इधर कलम नहीं हो सकता है। बोलोगे सर ये सब तो बचपने से पढ़े हैं। बिल्कुल बच्चों मैं भी पढ़ा हूँ, लेकिन फिर भी पता है सीखना बहुत जरूरी है, ताकि टफ चीज़ें जो है ना हमें बहुत आसान लगे एकदम, है ना। फिजिक्स के साथ खेलो, नहीं खेलोगे ना तो वो हमारे साथ खेल जाएगा <laughs> फिर बड़ी दिक्कत है। पाँच चौक बीस आ जाएगा, चार तिया क्या बारह रुपया, ठीक है, बड़ी इंपॉर्टेंट, यानी ये स्टेप जो होता है सबसे इंपॉर्टेंट है, यहीं पर सारा कुछ है। देखते हैं, जैसे देख रहे हो अभी concept of lambda sigma and rho, यहाँ पढ़ रहे हैं ना क्लास ट्वेल्व फिजिक्स में सेम यही हेडिंग, बस लीनियर मास हटा के charge density, superficial charge density, volume charge density और सब कुछ सेम, एम हटा करके सीखते हैं कि क्या है एक एक करके। लेट टोटल लेंथ है एल, उस पर मास डिस्ट्रीब्यूटेड है एम, तो हम लिखेंगे पता है क्या, इधर लिख देंगे लेंथ और इधर लिख देंगे मास। टोटल लेंथ एल है, उस पर मास डिस्ट्रीब्यूटेड है एम। सवाल ये नहीं है पांच कलम बीस रुपये का वैल्यू नहीं है, एक कलम का क्या है वो बताओ, यानी हर एक मीटर पर कितना मास डिस्ट्रीब्यूटेड है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। वो क्या हो जाएगा एम बटे एल। ये जो आया ना जिसको काट करके लाए थे उधर चार रुपया, इसी को बोलते हैं lambda. What is lambda? Linear mass density, कितना मास डिस्ट्रीब्यूटेड है पर यूनिट लेंथ। अब एक मीटर पर, हर एक मीटर पर लैम्डा इतना मास है, हर एक मीटर पर इतना, हर एक मीटर पर इतना, तो भैया हम कितना भी लेंथ पर निकाल सकते हैं, ठीक है निकालो। तो हमें निकालना पड़ता है पता है कितना लेंथ का, तनी गो लेंथ का फिजिक्स के अंदर कितना लेंथ का, तनी गो length, let it be DL length. तो अगर तनी गो लेंथ लोगे ना तो उस पर मास कितना होगा, एकदम तनी को होगा, यानी कि डीएम। तो कैसे निकाले, लेट डीएल लेंथ है तो, तो आंसर आएगा एम बटे एल I into D L गुना कर दो। व्हाट इज दिस, मास है तो mass mass mass, length length length, तनी गो लेंथ तो भैया तनी गो मास आएगा। अब समझ में आता है, तीन कलम रखोगे तो तीनों कलम का दाम आएगा। बड़ी छोटा चीज़ है मैं जानता हूँ, लेकिन फिर भी पढ़ाऊंगा। <laughs> डीएम बराबर आया है एम बटे L I into D L. What is mass per unit length? This is lambda I into D L. यानी तनी को मास निकालने का तरीका हो गया जब लेंथ पर डिस्ट्रीब्यूशन होगा मास तो ऐसे, ठीक। दूसरा, अब बड़ी आसान लगेगा, एरिया पर डिस्ट्रीब्यूटेड है तो बोले भैया इधर लिखो एरिया और इधर लिख दो मास। टोटल एरिया है ए, उस पर टोटल मास है एम, भाई एक मीटर स्क्वायर पर हो जाएगा मास पर यूनिट एरिया, इसी को बोलते हैं सिग्मा। क्या बोलते हैं इसको? S I G M A sigma, जो कि मेरे लिए है एरियल मास डेंसिटी या सुपरफिशियल मास डेंसिटी, ठीक है। अब तनी गो एरिया होगा तो तनी गो एरिया मतलब यहाँ पर कहीं छोटा सा ले लो तनी गो एरिया, तो भैया अगर तनी गो एरिया लोगे ना तो इस पर मास भी कितना होगा, तनी गो ही होगा, दाम छोटा सा। तो चलो ठीक है लिखते हैं क्या आएगा, तो एम बटे ए इंटू डी ए, ये क्या बन जाएगा डी एम, मास मास, तनी गो एरिया तनी गो मास। तो what is D M, D M आया है mass per unit area into D A. What is mass per unit area, sigma I into क्या हो जाएगा डी ए। देख रहे हो, नहीं लग रहा है सब पांच कलम बीस रुपया एक कलम का दाम निकल गया, तो पूछता तनी को कलम का दाम कितना होगा, तो तनी को होगा, है ना, ठेपी मिलेगा कलम का <laughs> आधा रुपया में। <laughs> तो यहाँ देखो इधर वॉल्यूम, इधर क्या लिखेंगे मास।
ठीक है, टोटल वॉल्यूम भी टोटल मास एम, एक का, एक का मास पर यूनिट वॉल्यूम, इसी को हम लोग बोलते हैं रो, यानी कि वॉल्यूम मास डेंसिटी। तनी को वॉल्यूम बोलोगे तो, तो उस पर आ जाएगा एम बटे भी इंटू डी वी, ये क्या बन जाएगा, सोचो सोचो क्या बनेगा, तनी को वॉल्यूम में मास कितना होगा, तनी को ही होगा डी एम, यानी यहाँ पर कुछ छोटा सा ले लो, छोटा सा ले लेते हैं डी वी, तो उस पर मास भी कितना होगा, एकदम छोटा सा, कितना डी एम। अब जो है ना मैं जो लिख रहा हूँ तो एकदम वीरान दुनिया नहीं लग रहा, वो दुनिया लग रहा हूँ नहीं ठीक है यार, हाँ एक कलम का लिखा गया तो तीन कलम का पूछा जा रहा, अच्छा अच्छा यही है, चलो कोई बात नहीं ठीक है, हाँ नहीं तो लगेगा बाप रे पता नहीं क्या पढ़ाई हो रहा है, मास्टर क्या क्या लिखे जा रहा है भगवान जाने। Mass per unit volume rho हो गया, रो डी वी। तो गौर करो बच्चों, डीएम लैम्डा के टर्म्स में, डीएम सिग्मा के टर्म्स में, डीएम रो के टर्म्स में, समझ में आता है, लेंथ एरिया वॉल्यूम है ना, पूरा देख लो एक साथ अच्छे से। चलो तो हम यहाँ क्या कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि डीएम जब मैं पूछूंगा ना तो उसको निकालने के तीन तरीके, लैम्डा बोलूंगा ना तो समझिए ओ तनी को लेंथ गुना कर दो, सिग्मा बोलूंगा ना ओ तनी को एरिया गुना कर दो, रो बोलूंगा ना ओ तनी को वॉल्यूम गुना कर दो, बस ये हो जाएगा। और क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स में बोलूंगा ना तनी को चार्ज कैसे निकालेंगे, lambda D L sigma D A और रो डी वी, सेम जितना भी पढ़ा है सात आठ मिनट हूबहू चीज वहां छापेंगे, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स में। चलिए देखते हैं, अब हम लोग को निकालना है centre of mass of a uniform semi circular ring. एक रिंग हमारे पास इस तरह से दिया हुआ है सेमी सर्कल के रूप में, यहां से यहां तक उसका टोटल मास है एम और सेमी सर्कल है, रेडियस कितना है आर। बोलता है इसका centre of mass बताओ कि क्या होगा। सवाल है कि सर हमको पढ़ना क्यों पड़ता है centre of mass, हम नहीं पढ़ेंगे तो पढ़ना पड़ेगा। <laughs> तो बोलोगे ना भाई जबरदस्ती है, बिल्कुल जबरदस्ती है, क्यों, फायदा है ना इसका, इसीलिए, इसलिए तो प्यार से पढ़ेंगे। अगर देखो एक मास टोटल यहीं रहता, ठीक है, लेट एच हाइट पर, बोलते पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, तो ये डेटम लाइन है तो यहाँ से बोलते वाह एक पॉइंट है तो लो भाई एम जी एच। लेकिन भाई अगर रिंग पर ऐसे रख दिए, अब बोले बताओ पोटेंशियल एनर्जी क्या, हमको क्या पता क्या पोटेंशियल एनर्जी होगा, क्योंकि D M D M D M D M D M ऐसे कर करके तो इनफाइनाइट पार्टिकल है, और जब भी इनफाइनाइट पार्टिकल होता है तो भैया इंटीग्रेशन के रास्ते निकालते हैं, जो न्यूटन बोले है ना, what is centre of mass, it is a short ring, ये न्यूटन बोले <laughs> अकॉर्डिंग टू हम लोग डिफाइन किए है इस तरह से। तो क्या करें, तो मजबूरी में निकालना पड़ेगा इंटीग्रेशन के रास्ते, ताकि इस पूरा रिंग का बता दो centre of mass है क्या, और वो बन जाएगा एक पॉइंट, क्या बन जाएगा, एक पॉइंट कहीं बन जाएगा। तो डेटम लाइन से बताओ कि भाई अभी मास जो है ना ऐसे डिस्ट्रीब्यूटेड है, जैसे उसको हटा के एक पॉइंट बनाएंगे और वो बता दो कि कितना हाइट पर है, वो हो जाएगा height of the centre of mass. तो डेटम लाइन से निकालना एक लाइन की बात होगी जो कि होगा एम जी एच सी एम, ठीक। लेक्चर वन जरूर देखिएगा, लेक्चर वन सारा लेक्चर्स लिंक्ड है, लेक्चर वन देखिएगा तो ये सब समझ में आएगा मैं कह क्या रहा हूँ, ठीक है। तो इसीलिए हमको जरूरत है। चलिए देखते हैं, क्या करें हम, तो बोले भाई देखो यहाँ से देखो D M D M D M D M D M D M यहाँ तक है, तो बोलते हैं क्या करें, तो लेट किसी भी एंगल थीटा पर जाते हैं तो देखते हैं कि भाई छोटा सा डीएम मास तो है, ऐसा ही DM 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 zero degree से अगर देखें जाते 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 यहाँ तक है, हर जगह पर प्रेजेंट है। Centre of Mass निकालना है। हम जानते हैं भाई Centre of Mass जब भी कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसके लिए क्या चीज़ का यूज करते हैं, इंटीग्रल का। बच्चों क्या चीज़ का, इंटीग्रल का। वो क्या होता है, मैं अलग लिख दूं क्या इसको, देखो कैसे यूज करते हैं कि x D M D M D M divided by D M D M D M. पिछले लेक्चर में हम लोगों ने देखा Y C M Y D M D M D M divided by D M D M D M और जेड सी एम इसी तरह से। यहीं पर देखो ये जो x D M D M है, नीचे जो डी एम है उसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, whole mass M, D M D M D M integrate करो क्या बन जाएगा, एम टोटल मास। तो इस तरह से है, ठीक है। Y D M D M D M, नीचे जो डी एम डी एम हो जाएगा वो क्या बन जाएगा, एम। ये वाई होता क्या है, ये वाई है कि भाई जब आप किसी वेरिएबल डिस्टेंस पर ले रहे हो ना डीएम, तो टोटल जो डीएम है वो कितना डिस्टेंस पर है, that is Y. फिर से बात सुनिएगा, व्हाट इज दिस वाई, ये जो टोटल डीएम है वो कितना डिस्टेंस पर है, दैट इज वाई। ये डीएम क्या है और एक्स क्या है, एक्स वो डिस्टेंस है जहां पर ये टोटल डीएम प्रेजेंट है। तो तभी तो करते थे M one X one plus M two X two ऐसे कर करके, ठीक है। हाँ, एक्स दूरी पर जाओ डीएम उठाओ, वाई दूरी पर जाओ डीएम उठाओ और लिख दो ऐसे। तो देखते हैं कि भाई अगर ये ओरिजिन है, ये वाई एक्सिस हो गया, ये वाला क्या हो गया बच्चों, एक्स एक्सिस। तो देखो इस लाइन के जितना राइट साइड जिस तरह से मास प्रेजेंट है वैसा ही लेफ्ट साइड प्रेजेंट है। तो अकॉर्डिंग टू सिमेट्री जितना इधर उतना इधर, तो एक्स सी एम अगर क्या हो जाएगा, एग्जैक्ट इसी लाइन पर Centre of Mass हो गया, है कि नहीं, एकदम पाँच के जी इधर पाँच के जी इधर, तो एग्जैक्ट मिड पॉइंट होता है ना, बिल्कुल वही, जितना इधर उतना इधर, एक्स सी एम खत्म, जीरो। लेकिन वाई सी एम क्या ऐसा है कि जो डेटम लाइन है वहां से सारे मासेस एक ही जगह पर प्रेजेंट है? नहीं, अलग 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 जगह पर है, अलग वाई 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 वाई, यानी वाई सी एम जो है हमको कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो समझ में आ रहा है, देखो एक्स सी एम तो हो गया zero, how to find Y C M, तो बोलेंगे वाई पर जाओ और डी एम उठाओ और नीचे D M D M D M, ये मेरे लिए बन जाएगा Y D M D M D M, नीचे हो जाएगा M. This is equation number one. ठीक, कैसे निकाले वो देखते हैं। लेट इधर से चलते हैं, थीटा एंगल पर जाते हैं, छोटा सा मास उठाएंगे तो कितना एंगल में वो होगा, तनी वो एंगल में, let it be D theta में वो है। और बच्चों ये जो मास से डिस्ट्रीब्यूटेड है ये क्या चीज पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, लेंथ पर कि एरिया पर कि वॉल्यूम पर, सोचो। तो रिंग है ना, तो रिंग का मतलब क्या हुआ, जस्ट पेरीफेरी पर है, बाउंड्री पर, तो ये क्या है लेंथ, ना कि शीट ऐसा कुछ चदरा। ए क्या चीज पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, लेंथ पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, यानी समझ में आ रहा है लेंथ लैम्डा डीएल वाला। ठीक, तो लेंथ पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, हम लोग क्या बोलेंगे, लेट यहाँ से यहाँ तक लेंथ कितना हो जाएगा डीएल। तो भैया डीएल पर अगर ले रहे हैं तो टोटल यहाँ मास होगा कितना, डीएम। और ये इस सरफेस से, ठीक है, यहाँ से कितना डिस्टेंस पर है, हमने जो लिया है dm mass, this is y, ठीक है। और ये वाई निकालेंगे कैसे, पता है यहाँ से यहाँ ये है आर रेडियस, ये भी होगा रेडियस, यहाँ से यहाँ ये भी होगा रेडियस। तो ये डिस्टेंस देखो कितना आ जाएगा, आर कॉस थीटा, ठीक सामने क्या आ जाएगा आर साइन थीटा, यानी यहाँ से अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो ये कितना आ जाएगा आर साइन थीटा। एक Triangle देखो इस तरह से बन रहा है, जिधर थीटा सटा आर कॉस उधर आर साइन, तो वाई निकल गया कि आर साइन थीटा है। How to find DM, how to find DM, since length distribution है, हम इधर लिखेंगे लेंथ, इधर लिखेंगे मास। टोटल लेंथ कितना है यहां से यहां तक, तो बोले कि भाई पूरा सर्कल अगर होता ना तो टू पाई आर, कितना होता है टू पाई आर. अच्छा अगर सेमी सर्कल होगा तो उसका ठीक आधा, तो ठीक आधा कितना हो जाएगा पाई आर लेंथ हो गया यहां से लेकर के वहां तक, यानी कि लेंथ कितना होगा यहां से यहां पाई आर, ठीक है। उसका मास टोटल कितना है एम, पांच कलम का दाम बीस रुपया, तो एक कलम का दाम क्या एम बटे पाई आर. सर क्या कर रहे हो, मैं ना डीएम निकाल रहा हूँ, वाई तो मेरा निकल गया, ठीक, डीएम निकाल रहे हैं। तो डीएम निकालने के लिए तनी गो लेंथ लो, तो ये हो जाएगा एम बटे पाई आर, आई इंटू क्या हो जाएगा डीएल गुना करेंगे, ये मेरे लिए डीएम आ गया, बड़ा सिंपल, ठीक है। वाई है आर साइन थीटा, डीएम है ये। इंटीग्रल हम करें कैसे वो देखना जरा, दिक्कतें कहाँ आती है ना, तो हम करते क्या है, वाई हो गया आर साइन थीटा, डीएम क्या आया है एम बटे पाई आर, आई इंटू क्या है डीएल, ठीक है, बस ऐसे है, डिवाइडेड बाई क्या है एम। अब हम इंटीग्रेट इसको करें क्या, आर एम पाई आर ये तो कांस्टेंट है भैया, डीएल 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 आ चुका है, लेकिन साइन थीटा देख रहे हैं हम, ये डीएल तो अपने आप में वेरिएबल है ही, है ना, कि डीएल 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 यहां से यहां तक जाएगा। ये थीटा भी तो वेरिएबल है, कभी यहां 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 शुरू से लेकर के ऐसे तक जाना है, तो जीरो से लेकर कहां तक लेके जाना हमको, एकदम पाई वन एट्टी डिग्री तक, ताकि सारा डीएम डीएम कवर हो जाएगा वन एट्टी डिग्री तक में, पूरा रिंग में जो है। तो करे क्या, तब हम लोग करते हैं, बोले कि भाई ये डीएल निकालो क्या होगा, ठीक है। तो ये जो दिख रहा है ना उसको जरा सा हम लोग देखते हैं कि भाई क्या है, छोटा छोटा चीज है लेकिन बहुत जरूरी होता है समझना। लेंथ कितना है डीएल, एंगल कितना है डी थीटा, ठीक है, ये रेडियस है आर यहां से यहां तक, तो इसके अंदर देखो सर्कुलर मोशन का कॉन्सेप्ट लगाओ, एंगल क्या होता है आर्क लेंथ और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा radius, hence DL equal to क्या हो गया पता है आर डी थीटा। ये हमेशा यूज होगा ताकि जो इंटीग्रल है ना एक वेरिएबल में चले आए, थीटा भी वेरिएबल डीएल भी वेरिएबल, तो इंटीग्रेट करेंगे कैसे, तो डीएल को रिप्लेस कर दिए क्या हो गया आर डी थीटा। हेंस हेंस यहां जो है बच्चों देखना, R sine theta M divided by क्या है पाई आर, ठीक है, डी एल मेरा बन गया क्या चीज आर डी थीटा, समझ में आ रहा है ना, डिवाइडेड बाई क्या हो गया एम। अब हमारा इंटीग्रेशन बड़ी आसानी से हो सकता है, क्यों, साइन थीटा और डी थीटा आ चुका है एक वेरिएबल में, ठीक, काटे आर आर स्वाहा एम एम स्वाहा, तो अब बहुत आसान हो गया। लिखो आर आर बटे पाई, ठीक है, इंटीग्रेशन में जा रहा है साइन थीटा डी थीटा, ये तो बस ये इंटीग्रेट करेंगे कहाँ से कहाँ तक, ये है जीरो डिग्री, जीरो से चला जाएगा कहाँ तक 180, यानी ये जीरो से चला जाएगा पाई तक theta, this is Y C M. Integrate करिए, देखो एक तो शॉर्ट ट्रिक से आप कर सकते हो, क्या शॉर्ट ट्रिक सिखाएं, basic mathematics for physics definite integration वाला चैप्टर में साइन थीटा डी थीटा का इंटीग्रेशन है भैया, साइन थीटा का ग्राफ बना दो जीरो से पाई, तो ये है जीरो डिग्री, ये पाई यानी 180 डिग्री, जीरो से पाई में क्या आंसर देता है प्लस टू, यानी खटाक से टू यहाँ आ गया, टू आर बटे पाई। देखिए कितना गजब तरीका से आया, लेकिन मैं शॉर्ट ट्रिक से भी और डिटेल भी बनाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आर बटे पाई, साइन थीटा का इंटीग्रेशन क्या होगा माइनस कॉस थीटा, कहां से कहां तक जीरो से पाई, ठीक है, माइनस बाहर ले लो, माइनस आर बटे पाई, कॉस सबसे पहले हो जाएगा पाई माइनस कॉस हो जाएगा कितना जीरो, सब्सटीट्यूट कर दो माइनस आर बटे पाई। अब होता है कि बहुत सारे जैसे बायो के स्टूडेंट होंगे ना तो पाई ये सब सबका वैल्यू बड़ी गंदा लगता होगा, बेसिक मैथमेटिक्स फॉर फिजिक्स जिंदाबाद है आप लोग के लिए। क्या है भाई कॉस का वैल्यू सर हमको याद नहीं होता, अच्छा है नहीं याद होता है, बोलोगे हैं ऐसा बोलोगे, बिल्कुल अगर नहीं याद होता वो वीडियो देखोगे तो आप खतरनाक तेज बन जाओगे, <laughs> याद करोगे तो कंफ्यूजन स्टार्ट हो जाएगा ना, नहीं आता है कोई बात नहीं, ग्राफ बना लो कॉस का, लहर ऊपर से चलता है, पाई क्या 180 डिग्री, तो यह भैया नौ का नौ, नौ दुनिया अट्ठारह, ग्राफ किधर चल गया नीचे, नीचे जो गया माइनस वन होता है, ऐसे ही हो गया माइनस वन। ये सब तरीका सिखा चुका हूँ बच्चों ट्रिग्नोमेट्री में। हाँ कॉस पाई कितना हो गया माइनस वन, कॉस जीरो क्या हो गया वन, खटाक से ग्राफ से जिंदगी भर के लिए याद हो जाएगा। Minus one one minus two हो गया <laughs> कितना हो गया माइनस टू, माइनस माइनस गया, आंसर आ गया कितना टू आर बटे पाई। हेंस वाई सी एम जो आएगा कितना आ गया है पता है टू आर बटे पाई, यानी जो बहुत मुश्किल हो रहा था ना इस रिंग का, Semicircular Ring का, कि भाई कहाँ पर इसका टोटल मास कंसंट्रेटेड होगा नहीं समझ में आ रहा था, तो बोलेंगे देखो इस लाइन से ये मेरा अभी इक्विवेलेंट कैसा हो गया, इस लाइन से जो है ना पता है क्या टू आर बटे पाई पर total mass is suppose to be concentrated at a point. अब लिखना चाहोगे ना ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी एक लाइन में लिखाएगा क्या चीज, एम जी हाइट किसका लिखते हैं भैया centre of mass का, क्योंकि हमने इसका centre of mass निकाल लिया, कहीं यहाँ पर आया है कितना डिस्टेंस पर टू आर बटे पाई पर, तो देखो आंसर आ जाएगा एम जी और लिख दो टू आर बटे पाई। यानी कि अगर आपके पास Centre of mass का नॉलेज है, आंसर पता है, तो आप खतरनाक तरीके से सवाल को हैंडल कर सकते हो बच्चों, ठीक है। तो ये चीज़ है, उम्मीद है कि बहुत अच्छा से समझ में आ रहा होगा। चलिए, पहला था ना थोड़ा सा, इसलिए थोड़ा सा डिटेल भी बताएं ताकि दिमाग में अच्छे तरीके से बैठे। क्वाड्रेंट रिंग हमारे पास है, सिर्फ एक क्वाड्रेंट पर है। तो देखो यहां से टोटल जो सेमी सर्कल होता था ना, तो एक्स सी एम क्या था, जितना इधर मास उतना इधर, इसीलिए जीरो। यहां पर क्या है कि अगर ये ओरिजिन है, इधर एक्स एक्सिस इधर वाई एक्सिस, पूरा सारे मास जो है इधर ही है, यानी अब एक्स सी एम जीरो नहीं होगा, कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं एक्स सी एम पर होगा, है ना, centre of mass इधर का, क्योंकि सब एक ही साइड मास होगा तो कहीं तो centre of mass होगा, ठीक। वाई में कुछ होगा क्या? बिल्कुल सारे मास, ऐसा नहीं है कि इसी से एक डिस्टेंस पर जाके एक ही जगह पर है, नहीं, continuous DM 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 है, इसका मतलब वाई एक्सिस में भी कहीं ना कहीं होगा। तो here neither X C M is zero neither Y C M is zero, आपको दोनों निकालना पड़ेगा। अच्छा, तो एक्स सी एम कैसे निकालें? बोले एक्स दूरी पर जाओ, डी एम ले लो, नीचे D M D M D M कर दो, तो ये क्या आ जाएगा, एक्स दूरी पर जाओ, D M D M D M, ये बन जाएगा नीचे क्या, सिर्फ डी एम है तो मास हो जाएगा, टोटल जो मास एम है। करे क्या, बिल्कुल हूबहू सेम चीज। अब ठीक ठाक है, थीटा पर गए, डी थीटा एंगल में उसको डाले, बोले आ जाओ भाई डी एल लेंथ, कलम रुपया पढ़ रहे हैं, कितना लेंथ है ये, डी एल लेंथ है, मास कितना होगा डी एम। तो एक चीज तो देखो ऐसे ही समझ में आ रहा है कि डी थीटा जो है, थीटा मतलब angle arc length divided by radius, तो what is D L, D L आ जाएगा आर डी थीटा, ठीक है, ये निकाल लेते हैं, जरूरत पड़ेगा पता है। अच्छा, लेट हम किसी भी, है ना, मतलब एनी एंगल थीटा लिए हैं ये डीएम मास, तो बोलेंगे कि यहां से अगर हम लोग देखें ये यहां से यहां तक, what is this, this is y at any instant of time, ठीक है। तो यहां से यहां ये क्या हो जाएगा एक्स, देखो ये एक्स बराबर क्या आएगा, ये आर है, आर कॉस थीटा इधर और आर साइन थीटा इधर, यानी कि एक्स जो है एट एनी एंगल थीटा पर यह है आर कॉस थीटा और ये कितना हो जाएगा आर साइन ऑफ थीटा, क्योंकि जो डीएम मास हमने लिया है, डीएम मास हमने लिया है तो ओरिजिन से कितना एक्स पर आपने लिया, तो बोले भाई इतना डिस्टेंस पर जाके हमने डीएम लिया है, ठीक। वाई पर आपने कितना दूरी पर जाके लिया है, आर साइन थीटा पर, ठीक, यूज करेंगे दोनों को। अच्छा, एक तो इधर समझ में आ रहा है, दूसरा वाई सी एम भी कुछ ना कुछ होगा, कैसे होगा, वाई दूरी पर जाओ डीएम मास उठाओ, डीएम डीएम डीएम, अच्छा वाई दूरी पर जाओ डीएम मास उठाओ, नीचे हो जाएगा टोटल मास एम। बहुत बढ़िया, लिखते हैं how to find DM, X और वाई तो निकल गए, डीएम कैसे निकालोगे भाई, कैसे निकालोगे डीएम? लिखने का तरीका, मास कहाँ डिस्ट्रीब्यूटेड है, लेंथ पर, तो लिखो इधर लेंथ, लेंथ हो गया, मास हो गया, आ, ऐसे लग रहा है जैसे कि क्या हो रहा है पूरे बच्चों, ये पूरा सेमी सर्कल जो था वो पाई आर लेंथ का होता है, तो भैया उसका भी आधा कितना हो जाएगा, पाई आर बटे टू। तो समझ में आता है क्या, पाई आर बटे टू जो है सिर्फ क्वाड्रेंट का कितना होगा, मास है टोटल एम, एक का कितना हो जाएगा, तो एम बटे पाई आर बटे टू। एक कलम का दाम निकल गया। हमको कितना चाहिए, एकदम तनी गो लेंथ का चाहिए भैया, तनी गो लेंथ का क्या होता है, तो ये देखो सॉल्व होने के बाद आएगा क्या, टू चला गया ऊपर, तो टू एम बटे पाई आर, तो बोलेंगे देखो टू एम बटे pi r I into D L, यही हो गया क्या डी एम, तनी को मास निकल गया। बस उसको उठा करके बच्चों हम लोग क्या करेंगे, रखेंगे। और डी एल जो है वो मेरा है आर डी थीटा, तो साइड में मैं यहाँ लिख दूं क्या कि भाई डी एम जब जरूरत पड़ेगा ना तो एक्चुअली क्या आ रहा है ये देखो, टू एम बटे pi r into D L, ये है टू एम बटे pi r into D L क्या है आर डी थीटा, ठीक, ये आर आर गया यानी कि टू एम बटे पाई इंटू डी थीटा, तो डी एम ऐसे निकलता है। लिख लिए टू एम बटे पाई, चलो लिखते एक कर करके। एक्स क्या है, r cos theta I into D M, how to find D M देखा मैंने, टू एम बटे पाई इंटू टू एम बटे पाई इंटू क्या है डी थीटा, ठीक है, नीचे क्या है एम। देखिए जरा क्या सिंगल वेरिएबल में है क्या, कॉस थीटा डी थीटा, ठीक है, डीएल हटा दिया हमने, है ना, कुछ उड़ेगा क्या, मास मास उड़ा, तो कॉस थीटा थीटा कहाँ से इंटीग्रेट होगा, तो बोलेंगे भाई ये जीरो डिग्री से जाएगा नाइन्टी डिग्री तक, सारे मास हमने ले लिया तो अपने आप दोनों कोऑर्डिनेट मेरा निकल जाएगा। चलिए लिख लीजिए, तो जीरो से नाइन्टी, नाइन्टी मतलब पाई बटे टू, ठीक, तो नीचे तो गया, ऊपर क्या है, ऊपर है टू आर बटे पाई, टू आर बटे पाई, कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट होगा कॉस थीटा डी थीटा जो बच रहा है जीरो से पाई बटे टू। अगर डेफिनेट इंटीग्रेशन का मेरा लेक्चर देखा हुआ होगा बेसिक मैथमेटिक्स में, मारोगे खटाक से एकदम, ऐसे बहुत समय लगता है। क्या है, कॉस थीटा का ग्राफ बना दो, कॉस थीटा का ग्राफ हमने बना दिया, जीरो डिग्री ये है, नाइन्टी डिग्री ये है, पूरा जब देता है ऐसे करके ना तो प्लस टू आंसर देता है। ये भैया बस क्वाड्रेंट है, कितना आंसर देगा, प्लस वन, है ना। तो शॉर्ट ट्रिक बच्चों मस्त है एकदम भयानक, बस प्लस वन आंसर आ गया टू आर बटे पाई <laughs> नहीं तो लिखो अभी चार लाइन, है ना। तो देखो स्कूल में आएगा तो हमको बनाना पड़ेगा, मेथड ऐसे सीखना पड़ेगा, कंपटीशन में आए ट्रिक लगा दो धड़ाक से। तो ये कितना आएगा, कॉस थीटा का इंटीग्रेशन क्या हो जाता है, साइन थीटा, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से पाई बटे टू, ठीक है, साइन थीटा तो ये हो जाएगा पता है कितना, साइन थीटा रखो पाई बटे टू माइनस बाद में साइन ऑफ जीरो, ठीक, टू आर बटे पाई, साइन नाइन्टी होगा वन माइनस साइन जीरो होगा जीरो। देखो टोटल आंसर क्या आ रहा है, टू आर बटे पाई, यानी एक्स सी एम जो होगा टू आर बटे पाई डिस्टेंस पर होगा। पता चल गया। अब इसी तरह से हम लोग वाई सी एम निकाल लेते हैं। भैया Y R sin r sine theta है, आर साइन थीटा और डी एम है मेरा ये, ठीक है, लिखते हैं वाई है आर साइन थीटा और डी एम मेरा है कितना, देखो जरा टू एम बटे pi I into D of theta और नीचे क्या है m, this is Y C M.
जीरो से 90 डिग्री तक में क्या करना है, इंटीग्रेट कर देते हैं, इंटीग्रेट, ठीक है, जीरो से 90 डिग्री तक में देखो एम एम चला गया, टू आर बटे पाई, तो टू आर बटे पाई ये क्या है, साइन थीटा डी थीटा, जीरो से लेकर पाई बटे टू नाइन्टी तक। अगर शॉर्ट ट्रिक से देखोगे तो साइन का ग्राफ बना लो, जीरो से 90 डिग्री तक में this is zero this is 90, बस आधा है तो प्लस वन है ना, और अगर टोटल रहता तो कितना कर देते, प्लस टू, ठीक है। तो चलो हम लोग लिख लेते हैं यहाँ से, देखो तो ये हो गया मेरा टू आर बटे पाई, कितना आ जाएगा, तो ये तो ऐसे चलो समझ में आता है, लेकिन क्या है ना हम लोग अब जरा सॉल्व करते हैं। साइन थीटा का बच्चों इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, माइनस कॉस थीटा, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से पाई बटे टू, ठीक है, माइनस कॉमन ले लो तो टू आर बटे पाई कॉस पहले रखेंगे, कॉस पाई बटे टू माइनस कॉस जीरो, ठीक है। कॉस नाइन्टी कितना होता है सोचो, कॉस नाइन्टी जीरो, ग्राफिकल से भी हम लोग देख सकते हैं, कुछ भी दिक्कत लगे ना सीधे ग्राफ बना लो, है ना। 90 भैया ये 90 डिग्री है, कॉस का ग्राफ है, कॉस 90 कितना होता है जीरो, तो माइनस टू आर बटे पाई कॉस 90 जीरो माइनस कॉस जीरो वन, ठीक। देखो क्या आ जाएगा, ये माइनस वन बचेगा, माइनस माइनस प्लस, यानी ये कितना आंसर आने वाला है टू आर बटे पाई। तो वाई सी एम इसका कितना आ गया टू आर बटे पाई, यानी कि अगर क्वाड्रेंट का आंसर देखोगे ना तो दोनों आंसर क्या आता है पता है, टू आर बटे पाई, क्या आता है टू आर बटे पाई। इस तरह से मास अगर डिस्ट्रीब्यूटेड हो तो भैया ये ओरिजिन है, एक्स सी एम भी कुछ और वाई सी एम भी कुछ, this is X C M this is Y C M, ये भी टू आर बटे पाई और ये भी कितना होगा टू आर बटे पाई, कहीं यहाँ पर जो है ना इसका centre of mass होता है, ठीक है। तो बड़ा अच्छा से समझ में आ रहा है, चलिए देखते हैं आगे। नेक्स्ट है बच्चों क्या, centre of mass of a uniform thin semi circular disc. एक डिस्क है सेमी सर्कुलर लेकिन थिन, बहुत पतला। तो बहुत पतला बोलते हैं मतलब क्या, मतलब वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, जैसे होता है ना इतना मोटा डिस्क हो बना हुआ, डिस्क फ्लॉपी डिस्क जैसे होता है, ठीक है, इतना मोटा नहीं, एकदम थिन पतला, मतलब समझो कि जैसे जैसे ये बुक है, ठीक है, इसका एक पेज, तो थिन का मतलब क्या होता है, इसका एक पेज ले लिए, हाँ, तो इसको ऐसे काट दो तो ये डिस्क ही हो गया, पतला थिन सेमी सर्कुलर डिस्क हो गया, तो मास ऐसे डिस्ट्रीब्यूटेड है इस पर, ठीक है, तो वो चीज है बहुत पतला, तो थिकनेस नेग्लिजिबल के अराउंड समझो। तो थिन सेमी सर्कुलर डिस्क बोलेगा या प्लेट बोलता है या लैमिना बोलेगा या शीट बोलेगा, तो उसका मतलब ये है उस पर टोटल जो है मास डिस्ट्रीब्यूटेड कितना है एम, यानी डायग्राम पता है इस तरह से समझ लो। तो सबसे पहली बात है कि भाई अगर डिस्क इस तरह से बना हुआ है तो हम कैसे एज्यूम कर सकते हैं कि ये डिस्क बना कैसे, कैसे बना होगा, सोचो, सोचना पड़ेगा पहले ये डिस्क बना कैसे। एक डिस्क ऐसे है, तब समझेंगे कि अच्छा हम लोग है ना एलिमेंट्री मास लेकर के बनाएंगे कैसे। देखो अगर सेमी ये पूरा सर्कुलर डिस्क अगर होता, हमको पता है कि ये डिस्क बना कैसे। देखो छोटा सा दूरी जाओ, लेट इट बी आर दूरी पर गए और एक रिंग ले लो इस तरह से, थोड़ा सा मैं थिकनेस बढ़ा देता हूँ, ठीक है, ऐसे देखो एक रिंग ले लेते हैं। अब ऐसा ही अगर रिंग ले ले, एक और रिंग ले ले यहाँ पर, एक और रिंग ले ले यहाँ पर, एक और रिंग ले ले यहाँ पर, ऐसे ऐसे अगर मैं इनफाइनाइट अगर रिंग ले लूँ तब क्या होगा, सोचो जरा, है ना। सेंटर से स्टार्ट किए हैं, सेंटर से स्टार्ट किए, कुछ दूरी पर गए एक रिंग ले लिए, कुछ दूरी पर गए एक रिंग ले लिए, रिंग ले लिए, तो क्या हम कह सकते हैं कि भाई छोटा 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 ring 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 वाला हो गया गाना। <laughs> यानी इनफाइनाइट अगर रिंग ले ले तो बन क्या जाएगा, डिस्क। यानी कि हम ना डिसाइड करते हैं centre of mass निकालते वक्त कि एलिमेंट्री जो मास लेंगे ना वो लेंगे क्या, लेंथ रहता है ना तो आराम से डीएल ले लेते हैं, बड़ा आसान होता है और निकाल लेते हैं, ठीक। एक तो ये समझ में आता है कि ठीक, तो हम करें क्या, बोले कि भाई हमको इस पर एलिमेंट्री कुछ लेना पड़ेगा रिंग, तो क्या करेंगे, लेट आर दूरी पर जाते हैं और एक रिंग ले लेते हैं, उसका कुछ थिकनेस होगा, जरा देखो थिकनेस और बढ़ा दो ऐसे कर करके, ठीक है, तो समझ में आता है। तो आर दूरी पर गए हैं और कितना थिकनेस का ले रहे हैं, तो ये बोलते हैं कि थिकनेस जो है ना ये, ये है कितना डी आर थिकनेस का एक रिंग हमने लिया है। और ऐसा ही बोलेंगे ये जो रिंग है स्टार्ट कहाँ से किए, यहाँ से आर दूरी पर गए, ठीक, तो ऐसा ही यहाँ से लेते जाओ लेते जाओ लेते जाओ लेते जाओ लेते जाओ, तो यहाँ से लेकर जब ये कैपिटल आर तक पहुंच जाएंगे तो पूरा ये Semicircular Disc बन जाएगा, समझ में आता है। तो ये जो है ना मेरे लिए बच्चों क्या डीएम मास का काम करेगा, ठीक, यही डीएम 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 यहां से लेकर यहां तक इनफाइनाइट, बस इंटीग्रेट करना है और centre of mass निकल जाएगा, ठीक। नेक्स्ट, सिंस ये जो लाइन है ये ओरिजिन है, जितना मास इस साइड उतना मास इस साइड, तो हम कह सकते हैं कि एक्स सी एम जो है इसका क्या हो जाएगा, जीरो, इसी लाइन पर लाई करेगा। अच्छा वाई सी एम, तो बोले ओरिजिन यहाँ है, सारे मास ऊपर है, यानी वाई सी एम कहीं ना कहीं तो होगा ऊपर, है ना, तो ये हो जाएगा क्या चीज वाई सी एम, तो वाई सी एम जीरो नहीं होगा, यानी हम निकालेंगे Y D M D M D M divided by D M D M D M, जो कि नीचे बन जाएगा एम, पूरा मास एम है, क्या है पूरा मास एम है, ठीक है। चलिए देखते हैं तो क्या करें, समझ में आया है। लेट आर दूरी पर जाओ और एक डीएम मास हम ले लेते हैं इस तरह से, ठीक है। हाँ, कितना लेंथ है इसका, यहां से, मतलब लेंथ नहीं, क्या बोलते हैं, थिकनेस ये वाला, ठीक है, कितना है डी आर। अच्छा बच्चों देखो इसी का मास हो जाएगा, पता है क्या, डीएम। हमको पता चल गया कि एक्स सी एम तो जीरो हो चुका है, हमें वाई सी एम निकालना है। वाई सी एम होगा क्या, Y D M D M D M divided by D M D M D M. <laughs> सब एक ही जैसा लगता है नहीं, टोटल टोटल डी एम हो गया एम, यानी बस ये निकालना है व्हाट इज वाई और व्हाट इज दिस डी एम। देखो होता क्या है, वाई दूरी पर जाओ और पूरा डीएम मास उठाओ, इसमें भैया डीएम है कहाँ, क्या ये डीएम है क्या, क्या ये डीएम है क्या? नहीं, डीएम यहाँ से यहाँ तक पूरा एक एलिमेंट्री जो रिंग इसको है ना, एलिमेंट्री रिंग बोलते हैं क्योंकि तनी वो चीज़ है ना, तो पूरा ये जो रिंग यहाँ से यहाँ है ना, ये पूरा डीएम है। तो सवाल है कि ये जो पूरा यहाँ से यहाँ तक जो रिंग है डीएम, वो कितना वाई पर है? तो हमको क्या पता कितना वाई पर है <laughs> क्योंकि हर जगह पर यहाँ से यहाँ है। तब हमारा centre of mass पढ़ा हुआ काम आता है। यह है क्या रिंग। तो हम कहेंगे भाई देखो पूरा जो रिंग जब ऐसे होता है ना, तो पूरा डीएम मास कितना टोटल इसका डीएम, होल मास जो डीएम है can be suppose to be concentrated at a point, वही हो जाता है। तो हम लोग बोलेंगे क्या भाई देखो ये जो पूरा रिंग है ना, मास है डीएम, पता है कहाँ कॉन्सेंट्रेटेड होता है? At its centre of mass. तो इसका centre of mass कितना दूरी पर होता है वो हम जानते हैं टू आर बटे पाई। तो इस रिंग का हो जाएगा कितना, टू आर बटे पाई। ये रिंग है, मास है डीएम, ये पूरा mass can be supposed to be concentrated at a point. तो इसका centre of mass कितना दूरी पर होगा, पूरे mass can be suppose to be concentrated at a single point, two R बटे क्या है पाई। हेंस यही मेरे लिए हो गया पता है क्या वाई। समझ में आ रहा होगा। ऐसा ही हम लोग लेते चले जाएंगे डीएम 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 यहां से लेकर के यहां तक पूरे हमारा Semicircular Disc बन जाएगा। तो चलो निकालते हैं वाई क्या होगा, पता चल गया कि टू आर बटे पाई। एक चीज समझ में आया, टू आर बटे पाई, ठीक है। हाउ टू फाइंड डीएम, तो भाई डीएम निकालने के लिए पहले तीन चीज, लेंथ पर डिस्ट्रीब्यूटेड है कि एरिया की वॉल्यूम। तो जैसी शीट बोले, लैमिना बोले, चदरा बोले, प्लेट बोले ना, तो समझो कि एरिया पर डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो टोटल एरिया पूरा डिस्क का क्या होता है, एक circle, pi R square. Semi circle बोलेंगे, सेमी सर्कुलर तो क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर बटे टू। तो बोलेंगे भाई लिखेंगे क्या, एरिया और मास। कैसे लिखेंगे, एरिया और इधर लिख देंगे मास। ये सब चीज़ें ना इलेवेंथ में सडनली समझ में नहीं आता, इसलिए थोड़ा दूसरे तरीका से बच्चों आप लोग को बता रहा हूँ। टोटल एरिया है भाई पाई आर स्क्वायर बटे टू सेमी सर्कल, तो उस पर मास है टोटल एम, ठीक है। एक का कितना होगा, एम बटे पाई आर स्क्वायर बटे टू। ये क्या है, तो ये टू ऊपर चला गया तो टू एम बटे क्या है, पाई आर स्क्वायर। देखो गौर करके, इसी को हम लोग सिग्मा कहते हैं नहीं, मास पर यूनिट एरिया, ठीक है। अब कितना चाहिए हमको, चाहिए एकदम तनी गो एरिया। तो तनी गो एरिया है कौन, तो बोले भाई यहाँ से लेकर के यहाँ जो थिकनेस ऐसे देख रहे हो यही है एरिया। कितना है एरिया ये वाला, तनी गो एरिया है क्या, डी ए, और उस पर टोटल मास कितना हो गया, D M. How to find this, तो देखो एक रिंग है ये वाला यहाँ से ना, तो इसका कुछ थिकनेस है, समझ लो बेल्ट जैसे पहनते हैं ना बेल्ट, तो बेल्ट ऐसे कर करके सर्कल बना हुआ है। हम पूछ रहे भाई बेल्ट का जो लगा हुआ है ना चदरा इस तरह से जो है शीट टाइप का बना हुआ है, कितना एरिया है? बोले रुको बेल्ट को ऐसे काट करके स्ट्रेट कर दो, अपने आप पता चलेगा वो स्ट्रिप जैसा लग रहा है, यानी एक रेक्टेंगल जैसा लग रहा है। तो देखो कितना लेंथ कितना ब्रेड्थ या height, length into breadth area निकल गया। तो इसको हम जो ये वाला दिख रहा है ना, इसको उठा करके पता फ्लैट कर लो, तो बोलेंगे इसका मास टोटल डीएम है यहाँ से लेकर के यहाँ तक, भाई लेंथ कितना है, तो सेमी सर्कल का जो लेंथ होता है क्या होता है, पाई आर, तो रेडियस क्या है आर, हेंस हम बोल सकते हैं यहाँ से यहाँ लेंथ है पाई आर और थिकनेस कितना है, ये वाला थिकनेस है डी आर, तो ये हो गया D R. Hence how we will find बच्चों तनी को एरिया, तो बोलेंगे तनी को एरिया जो है वो आ जाएगा लेंथ इंटू ब्रेड्थ, यानी पाई आर इंटू डी आर। तो देखो तनी को एरिया अगर बोलेंगे तो हो क्या जाएगा, टू एम बटे pi r square into D A, यही मेरे लिए बन गया डी एम। देखो तनी को मास डी एम डी एम, ऐसे मास है तो मास मास मास, ठीक। How to find D A हमने निकाल लिया, तो हेंस डी एम बराबर जो होगा वो आ जाएगा टू एम बटे pi r square into D A, D A है पाई आर डी आर। देखिए कॉम्प्लेक्सिटी होता तो बड़ी हेल्प करता है, कैसे कैसे सारा चीज कैलकुलेट हो रहा है। पाई गया पाई गया, तो टू एम बटे r square into small r d r, ये है मेरा डी एम फाइनली आ चुका है। वेरिएबल देख लो डी आर आया हुआ है, यानी आर छोटका आर जो है ना वो वेरिएबल है। अभी अपने आर दूरी पर माना डी आर लेंथ का, फिर D R D R D R D R D R, यहाँ से कहाँ से कहाँ तक चल जाएंगे, ये स्टार्ट होगा यहाँ से लेकर रेडियस कैपिटल आर तक पूरे इंक्लूड हो जाएगा, ठीक। वाई क्या है भाई, वाई है टू आर बटे पाई, तो यहाँ पर रखते वाई और डी एम, है ना, आंसर आ जाएगा। चलो देयरफॉर वाई सी एम क्या आने वाला है, पहले इसको लिख देता हूँ, Y D M divided by क्या है एम, ठीक, एक एक करके। वाई क्या है, वाई है टू आर बटे पाई, डी एम क्या आया हुआ है टू एम बटे r square into r d r, जो है बस उसको रख रहे हैं और कुछ नहीं। नीचे क्या है, टोटल मास है एम। कुछ उड़ेगा क्या, कुछ उड़ेगा क्या, ये एम एम उड़ गया, दो दूनी चार, चार बटे क्या है पाई, ठीक है। ये आर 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 देख रहे हो क्या हो रहा है, आर स्क्वायर डी आर, कहां से कहां तक इंटीग्रेट होने वाला है, ये जीरो से लेकर के कैपिटल आर तक इंटीग्रेट हो जाएगा, तो बन जाएगा पूरा मेरा क्या डिस्क, ठीक है। बस इंटीग्रेट कर दीजिए, फोर बटे पाई आर स्क्वायर डी आर का इंटीग्रेशन, तो बोलेंगे आर क्यू बटे थ्री, कहां से कहां तक, जीरो से कैपिटल आर, हेंस देखोगे थ्री इधर आ जाएगा, फोर बटे थ्री पाई आर क्यू ये बच रहा है, तो पहले आर रखो, तो ये हो गया आर क्यू माइनस फिर जीरो रख दो, तो ये कहानी खत्म। तो मेरे लिए आ क्या रहा है बच्चों, क्या आ रहा है, एक आर स्क्वायर यहाँ पर छूट गया ना, देख रहे हो पा आर स्क्वायर बच्चों, हाँ ये सब छूटना नीचे गड़बड़ हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर यहाँ रख देते, ये भी पाई आर स्क्वायर लग ही रहा था भाई, कट नहीं रहा है तो उसको कटना चाहिए, क्या है, काटना चाहिए, कितना है पाई आर स्क्वायर, और एक है क्या थ्री कहाँ गया, हाँ थ्री यहाँ है तो थ्री इधर, ठीक है। देख लो पाई आर स्क्वायर बच्चों, पाई आर स्क्वायर छूट रहा था हमने इंक्लूड कर दिया, थ्री इधर आ गया, थ्री पाई आर स्क्वायर, वहां पर आएगा मेरे लिए आर क्यू, तो उड़ जाएगा आंसर। देखो फोर बटे three pi R square into क्या है आर क्यू, तो बोले दो आर उड़ा एक आर बचेगा, हेंस आंसर आएगा फोर आर बटे कितना थ्री पाई। दिस इज क्या आया है पता है वाई सी एम। यानी कि अगर कभी भी सेमी सर्कल अगर डिस्क इस तरह से दे दिया हो, बोले बताओ इसका ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, तो बोले यार तो ये तो और खतरनाक है, डीएम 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 हर जगह पे डिस्ट्रीब्यूटेड है। करें क्या, whole mass is suppose to be concentrated at a point, height CM निकल जाएगा डेटम लाइन से फोर आर बटे थ्री पाई, बस एक लाइन में आंसर आ जाएगा। तो ये इसका बेनिफिट है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया में भी जो रोटेशन चैप्टर पढ़ेंगे वहां काम करेगा बच्चों, ठीक है। चलिए देखते हैं, चीजें समझना बड़ी ज्यादा जरूरी है। सबसे इंपॉर्टेंट ये है, centre of mass of a uniform thin triangular lamina है। अब ट्रायंगल हमारे पास लैमिना दिया हुआ है, या उसको शीट बोलो या प्लेट बोलो, ट्रायंगुलर प्लेट या चदरा बोलो, जो बोलो, ठीक है। तो सोचो क्या है, जैसे शीट प्लेट ये सब बोलता है ना, तो तुरंत क्या हो गया, पूरे एरिया पर जो है मास डिस्ट्रीब्यूटेड है, यानी पता है एक तरफ एरिया लिखेंगे एक तरफ मास लिखेंगे, कहीं ना कहीं हमको डीएम का जरूरत पड़ेगा। बहुत आसान लग रहा है, ठीक। क्या करें तो बोले देखो ये ओरिजिन है, सिंस शीट है तो मास जो है पूरे पर डिस्ट्रीब्यूटेड है इस तरह से। तो इस लाइन के वाई एक्सिस के अगर देखें जितना इधर मास है उतने इधर मास है, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन के वजह से। तो एक्स में जो है centre of mass क्या होगा, इसी लाइन पर आ गया है ना, एक्स सी एम जीरो ओरिजिन पर ही हो गया इधर। लेकिन वाई में सिंस ओरिजिन से सारे मास ऊपर डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो भैया कहीं ना कहीं तो वाई सी एम होगा। होगा कहाँ निकालते हैं, इससे एक चीज़ पता चला कि एक्स सी एम तो जीरो होगा। वाई सी एम कैसे निकालते हैं, वाई दूरी पर जाओ तनिको मास ले लो। ध्यान देना ये चीज़ होता है ना कि जो डीएम मास ले रहे हैं ना उसका वाई क्या है। अगर डायरेक्ट एक लेंथ पर था ना डी डी एल छोटा सा वही है तो तो वाई डायरेक्ट पता चल गया, लेकिन रिंग था तो भैया डीएम तो यहीं से पूरा चालू होता है, उसका वाई क्या ले, क्या ले, तो भैया पूरा रिंग कहाँ कॉन्सेंट्रेटेड है, at its centre of mass, तो उसका लिए थे, ठीक, ये चीज ध्यान रखना। नीचे डीएम डीएम डीएम, तो हमको पता है कि जो वाई डीएम डीएम नीचे जो डीएम डीएम होता है वो क्या बन जाता है मेरे लिए मास एम, तो ये हो गया वाई सी एम। चलिए निकालते हैं वाई। तो ये जो डिस्क या जो सॉरी जो ट्रायंगुलर लैमिना बना हुआ है ये बना कैसे है, कैसे बना है भाई, तो बोल सकते हैं क्या, एक छोटा सा स्ट्रिप ले लो, स्ट्रिप मतलब रेक्टेंगुलर स्ट्रिप, बेल्ट जैसे बताए ना वो, एक स्ट्रिप एक स्ट्रिप एक स्ट्रिप एक स्ट्रिप, गौर करके देखो अगर हम बोले यहाँ से लेट वाई दूरी पर जाते हैं, एक छोटा सा ऐसे जो है ना एक रेक्टेंगुलर समझ लो एक स्ट्रिप ले लेते हैं, ये ऐसे पूरा, तो एक वेरिएबल डिस्टेंस यहाँ से गए, स्ट्रिप ले लिए, इसका मास हो जाएगा लेट it be क्या बोल देते हैं डीएम, एरिया इसका कितना हो जाएगा लेट it be D A, क्योंकि पूरा एरिया कितना है उस पर टोटल मास है एम डिस्ट्रीब्यूटेड। तो तनी गो स्ट्रिप निकाल रहे हैं तो तनी गो मास तनी गो एरिया। क्या यही ऐसा ही स्ट्रिप बच्चों एक यहाँ ले ले, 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 तो यहाँ से लेकर के वहां तक इनफाइनाइट स्ट्रिप्स अगर ले ले तो क्या मेरे लिए पूरा ट्रायंगुलर लैमिना बन जाएगा क्या? बिल्कुल बन जाएगा। यानी समझ में आ रहा है कि करना क्या है। तो let go at at any distance y, take तनिगो मास, तो वो मास लेंगे किसका? स्ट्रिप का। किसका लेंगे? एक स्ट्रिप का। यानी कि जरा बनाते हैं सवाल। तो let at variable y distance पर गए और ले रहे हैं ऐसे, तो गौर करो यहां पर जो ये डीएम मास है यहां से लेकर के यहां तक, उसके लिए सारा वाई क्या है पता है? सेम। यहां से वाई, यहां से वाई, यहां से ये सब वाई ही है, यानी कि यहां पर कुछ करने की जरूरत नहीं है, कोई centre of mass लेने की जरूरत नहीं है। वो जो रिंग में था ना ऐसे टेढ़ा था तो मजबूरी में हमको देखना पड़ा, लेकिन यहाँ पर सारे वाई पर, वाई, वाई पर ही हॉरिजॉन्टल ऐसे स्ट्रिप है, यानी वाई ही वाई ही रह जाएगा। ठीक है, how to find DM? बोले भाई एरियल डिस्ट्रीब्यूशन है, तो लिखो इधर एरिया और इधर लिखो क्या चीज, मास। ठीक, एरिया, टोटल एरिया कितना है? तो बोले भाई मेरे पास Triangle है, तो ये यहां से यहां हो जाएगा बेस टोटल कितना, ये है आर, ये है आर, तो टोटल बेस हो जाएगा R plus R, two R. Height कितना दे के रखा है, एच। तो क्या हम कह सकते हैं एरिया ऑफ Triangle क्या होता है, half into base I into height. ठीक है, चलो पांच कलम का दाम बीस रुपया, टोटल एरिया टोटल मास क्या है, total area half into base into height, तो इसका टोटल मास क्या है, एम। तो एक का कितना होगा, तो देखो ये जो कट गया टू टू, तो सिर्फ बचा है आर एच, तो एम बटे क्या हो जाएगा R H. This is mass per unit area, क्या हम कह सकते हैं ये सिग्मा है, है ना। तो देख ले कितना अब आसान लग रहा है हमको। अब क्या चाहिए, तनी गो एरिया चाहिए, तो भैया एम बटे आर एच आई इंटू तनी गो एरिया गुना करोगे ना तो मास कितनी को आएगा, तनी को ही आएगा। ठीक है, डीएम निकल गया, डीएम निकल गया, क्या निकला है, एम बटे आर एच आई इंटू क्या हो गया, D A. This is equation number two. How to find तनिगो एरिया, कैसे निकालोगे? तो बोले भाई ये जो एरिया है ना ये क्या है, एक रेक्टेंगुलर स्ट्रिप टाइप का है, देखो इस तरह से, ठीक है, किनारे थोड़ा सा इस तरह से लग रहा है जिसको कि हम लोग नेग्लेक्ट कर सकते हैं, एक रेक्टेंगुलर स्ट्रिप मान सकते हैं। यहाँ से यहाँ टोटल लेंथ क्या है वो बताओ, और यहाँ से यहाँ ब्रेड्थ क्या है वो बताओ। तो वाई दूरी पर गए हैं, देखिए एक करके एनालिसिस, वाई दूरी पर गए हैं, तनी वो थिकनेस मान लेते हैं कितना, डी वाई।
वाई दूरी पर जाओ, छोटा सा डी वाई ले लो, ठीक है। अब यहां से यहां ये तो डिस्टेंस कितना है, बेस का जो है वो सबसे बड़ा है कैपिटल आर। भाई यहां पर ये डिस्टेंस क्या है, बड़ा मुश्किल है, वो वेरिएबल होगा, क्योंकि यहाँ लोगे तो देखो बड़ा स्ट्रिप आएगा, छोटा स्ट्रिप, छोटा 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 छोटा, यानी ये डिस्टेंस भी वेरिएबल है। लेट हम मान लेते हैं कि यह है स्मॉल आर, तो ये स्मॉल आर, तो ये भी क्या होगा, स्मॉल आर। बोलो सर क्या कर रहे हो यार, बड़ी कॉम्प्लेक्सिटी हो गया। कुछ नहीं कर रहे हैं। वाई क्या है, वाई वाई है। डीएम क्या है, निकाल रहे हैं डीएम कैसे निकालना है, तो मेरे पास डीए फंस गया, तो डीए निकाल रहे हैं कि इस स्ट्रिप का एरिया क्या होगा, एरिया क्या होगा, कितना लेंथ है, कितना ब्रेड्थ है, तो ब्रेड्थ तो डीवाई हो गया ये वाला, ये कितना हो गया मेरे लिए डीवाई। तो भैया ये लेंथ क्या है, तो बोले ये आर, ये आर, तो टोटल कितना हो गया देखो टू आर। तो क्या हम बोल सकते हैं स्ट्रिप है ना, rectangular strip, length into breadth, तो ये हो गया टू आर आई इंटू क्या हो गया मेरे लिए D Y. This is equation number three, जिसको कि हम रख सकते हैं कहाँ पर, डीएम में, ठीक है। चलिए तो हम बोलते हैं क्या, डी ए जो है वो आ रहा है टू आर इंटू, सॉरी ये तो आ ही गया बच्चों, डी ए आ चुका है, हम डीएम में सब्सटीट्यूट करें, ठीक है। तो डीएम इक्वल टू हो गया एम बटे R H I into D A, D A क्या है two R D Y, this is equation number four. मेरे लिए क्या पता है क्या, डीएम निकल गया। जैसे ही डीएम निकला, उठा कर करके हम मेन में हम लोग क्या करेंगे, कैलकुलेशन स्टार्ट कर देंगे। लेकिन देखते हैं अभी, है ना, अभी हम लोग को नहीं पता कि भाई क्या है नहीं, अभी हम सब्सटीट्यूट करते हैं, वाई रख देते हैं, डीएम भी निकल गया, ठीक है। इक्वेशन नंबर वन में क्या होगा, Y C M Y D M D M D M भागा, पहले पता तो चले कि जब हम रख दिए तो हमको प्रॉब्लम कहाँ आया, तब हम कैलकुलेट करेंगे, नहीं तो अब मैं सीधे लिखते चले जाऊं तो लगेगा कि रटंती विद्या है, रट के अनिल सर आके छाप रहे हैं, <laughs> समझ में ही नहीं आएगा। पहले प्रॉब्लम पता चले, जैसे जरूरत पड़े कैलकुलेट कर लो, ठीक, बाय कॉन्सेप्ट। वाई तो वाई पर ही हमने मारा, सारा डीएम वही कॉन्सेंट्रेटेड है। डीएम आया कितना है, एम बटे आर एच इंटू क्या है भाई, टू आर डी वाई, ठीक, डिवाइडेड बाई नीचे है एम, ये देखो एम एम चला गया, क्या आ रहा है two Y R D Y divided by R H, ये पूरा इंटीग्रेशन आ रहा है, है कि नहीं, सही है, two Y two Y R D Y divided by R H. अब इंटीग्रेशन करे किसका, सोचो वेरिएबल कौन कौन है, आर कांस्टेंट है, एच कांस्टेंट है, वाई भैया वेरिएबल है, है ना, किसी भी डिस्टेंस पर वाई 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 कहीं भी हम ले रहे हैं तो वाई डी वाई तो समझ में आता है। क्या आर कांस्टेंट है क्या, नहीं, ये भी आर बच्चों क्या है वेरिएबल, यानी मेरे पास पता है क्या हो रहा है, दो वेरिएबल फंस चुका है, तो गारंटीड हमको अब क्या करना पड़ेगा, सिंगल वेरिएबल में लाना पड़ेगा, तब समझ में आता है कि अगला जो स्टेप हम करेंगे वो क्यों करेंगे भाई, है ना, रटना नहीं है बच्चों ने तो गड़बड़ हो जाएगा, फिजिक्स गड़बड़ हो जाएगा। तो क्या करें, आर को हटाओ, डी वाई मेरे पास आया हुआ है, यानी क्या कोई ऐसा सुविधा है कि आर को, छोटका आर को हटा करके वाई के ही टर्म्स में लिख दे ताकि सिंगल वेरिएबल आ जाए, इंटीग्रेशन बड़ी आसान। देखते हैं, बिल्कुल कुछ ना कुछ व्यवस्था होगा। ये आर को हटा करके वाई के टर्म्स में लाना है। अच्छा, वाई है ये साइड, आर है ये साइड। क्लास टेंथ बच्चों पढ़े होगे, क्लास टेंथ थेल्स थ्योरम ये सब है ना। <laughs> क्या है, सिमिलैरिटी ऑफ Triangle. ये Triangle अगर देखिए ना, यहां से लेकर के ऐसे और ये हम्म, तो ये बड़का और ऐसे, देखो अब समझ में आ जाएगा। क्या हम कह सकते हैं कि ये छोटा वाला Triangle और ये बड़ा वाला Triangle आपस में सिमिलर है? क्या है, सिमिलर है। सर क्या कर रहे हो, मैं छोटका आर को निकाल रहा हूं इन टर्म्स ऑफ वाई। क्यों निकाल रहा हूं ये आपको क्लियर है, हाँ अब ठीक है। ये है आर, ये है कैपिटल आर, ये हमने माना है भैया ये है वाई। टोटल हाइट हमारे पास दे के रखा है एच। तो सिमिलैरिटी ऑफ Triangle क्या होता है, एक छोटका Triangle का ये लेंथ और बड़का का ये लेंथ, ठीक है, प्रोपोर्शन में होगा तो आर बटे आर, देखो ये बटे ये, बहुत अच्छी बात है। छोटका आर लियो छोटका Triangle का, तो छोटका Triangle का ये वाला हाइट निकाल सकते हैं क्या, हाइट निकाल सकते हैं क्या? बिल्कुल मेरे पास है व्यवस्था। एच में से वाई माइनस कर दो तो ये है एच माइनस क्या है वाई, समझ में आया ना। तो ये हो जाएगा क्या, एच माइनस वाई, देखो ये साइड बटे ये साइड। अब आएगा छोटका Triangle का ये साइड है, कितना आया है एच माइनस वाई। फिर अब बड़का Triangle का ये साइड क्या है भाई, बड़का Triangle का यह है टोटल हाइट एच। देखो हुआ क्या, छोटका आर जो है ना ये हो जाएगा एच माइनस वाई बटे एच, आई इंटू हो जाएगा कितना आर, यानी एच सॉरी छोटका r has been converted into Y. अब मेरा काम हो गया, एच माइनस वाई बटे एच इंटू आर। अब उसको उठा करके हम लोग रखते हैं एच माइनस वाई बटे एच, एच माइनस बच्चों आर के जगह पर लिख रहा हूं क्या, एच माइनस वाई बटे एच आई इंटू क्या है आर, कैपिटल आर है ना, कैपिटल आर है ना, एच माइनस वाई बटे एच इंटू कैपिटल आर, ठीक है। देखो टू वाई बटे आर एच हो गया, आर छोटका क्या एच माइनस वाई बटे H into R, I into क्या है डी वाई। अब समझ में आएगा कि इंटीग्रेशन करना क्या है, कौन कौन कांस्टेंट है, पहले बाहर आओ, टू बाहर आ जाइए अब भाई, वाई तो वेरिएबल है, एच माइनस वाई एक ब्रैकेट के अंदर वेरिएबल है, आर बाहर आ जाइए, तो यहाँ बचेगा वाई, एच माइनस वाई और डी वाई, कौन कौन, ये ये ये, ठीक है, उधर चला गया डिवाइडेड बाई आर कांस्टेंट है, एच एच सब कांस्टेंट है, तो ये आ रहा है आर एच का स्क्वायर, बस इतना ही है, ठीक। अब हम करेंगे क्या, इसको इंटीग्रेट, कहाँ से कहाँ तक, y y y y y y y y y d y d y d y, कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट करोगे, कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट करोगे, तो यहाँ से लेकर के सीधे चले जाएंगे टॉप तक, यानी एच हाइट तक मेरा आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलो लिख लेते हैं बच्चों, अब बड़ी आसान है, आर आर चला गया तो ये टू बटे एच स्क्वायर आ जाएगा, जीरो से एच तक हम इंटीग्रेट कर देंगे, तो जीरो से एच तक ये देखो क्या आ रहा है, मल्टीप्लाई करो h y minus y y तो वाई स्क्वायर, ये क्या हो गया डी वाई, ठीक है। तो टू बटे एच स्क्वायर इंटीग्रेशन देखो एच तो कांस्टेंट है, वाई डी वाई का इंटीग्रेशन हो जाएगा वाई स्क्वायर बटे two minus y square d y का इंटीग्रेशन वाई क्यूब बटे थ्री, सही है, जीरो से लेकर के एच तक। अब सबसे पहले हम वाई के जगह पर क्या रख देंगे, एच, तो टू बटे एच स्क्वायर, देखिएगा वाई के जगह पर क्या रखने वाले हैं, एच, तो एच इंटू एच स्क्वायर बटे टू माइनस रखो एच क्यू बटे थ्री रख दिए, और उसके बाद क्या रखेंगे, जीरो, तो भाई एच बटे टू इंटू जीरो का होल स्क्वायर माइनस जीरो का होल क्यू बटे थ्री, सही है। सबसे पहले एच रखे, रख दिए, उसके बाद जीरो रखे तो जीरो तो सब स्वाहा हो गया, तो मेरे पास बचेगा क्या, सिर्फ ये, व्हाट इज दिस, टू बटे एच स्क्वायर, देखो एच क्यू बटे टू माइनस एच क्यू बटे थ्री। कॉम्प्लेक्सिटी से बिल्कुल भी मत डरो, सिर्फ स्टेपिंग से देखो कि समझ में आ रहा है कि नहीं। टू थ्री जाए कितना, सिक्स, तो दो तीन छः, तो थ्री एच क्यू माइनस तीन दूनी छः, तो टू एच क्यू, ठीक है, कितना आ रहा है भाई, टू थ्री जाए सिक्स, तो ये वन बटे थ्री एच स्क्वायर इधर आ गया, और ये क्या है, तीन में से दो गया तो एच क्यू, ठीक है। देखो दो है तीन है उड़ जाएगा, एक एच बचेगा, तो एच बटे क्या आ रहा है, थ्री, यानी कि मेरा आंसर आया है क्या, वाई सी एम है एच बटे बच्चों कितना है, थ्री। कहाँ से, कहाँ से आया है ये, तो हम लोगों ने निकाला कहाँ से है, माने हैं, देखो जरा ये जो एच है वाई माने हैं नीचे से, तो नीचे से कितना दूरी पर आएगा, एच बटे थ्री पर, तो यहाँ कहीं इसका centre of mass होगा, दिस इज वाई सी एम, जो कि कितना है एच बटे थ्री। तो उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा कैसे निकालते हैं हम लोग। ऐसा ही बच्चों अगले लेक्चर में कुछ और शेप्स है उसको भी हम लोग करेंगे, ठीक है। फिर जो है ना सारे का एक साथ निकाल करके आप लोग को याद भी कराने का कोशिश करूंगा कि सारे चीज़ जो है ना दिमाग के अंदर बैठ जाए, ताकि कोई कुछ पूछे धड़ाक से आंसर हम लोग दे सके। जो जो बात मैंने बताया है अच्छे से ध्यान से उसको जो है ना बढ़िया से सुनिएगा, समझिएगा और खूब प्रैक्टिस करिएगा, ताकि जो है ना पूरे इलेवन ट्वेल्थ में मजबूती बना रहे हम लोग का, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। Thank you.